सीबीएसई और आईसीएसई क्लास इलेवेंथ में प्रोविजनल एडमिशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और साथ ही साथ आपको छः सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनाए गए हैं। मतलब आपको छः ग्रुप दिए जाएंगे और हर ग्रुप में कुछ सब्जेक्ट्स के कॉम्बिनेशन हैं, तो आपको इन्हीं छः ग्रुप में से किसी एक ग्रुप को सेलेक्ट करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। राजधानी के सीबीएसई व आईसीएसई प्लस टू स्कूलों में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दसवीं के रिजल्ट का इंतजार कर रहे विद्यार्थी प्रोविजनल एडमिशन लेकर प्लस टू की पढ़ाई शुरू कर चुके हैं। रांची के निजी स्कूलों में ग्यारहवीं कक्षा के फॉर्म का शुल्क 500 से 1500 रुपये तक निर्धारित है। फॉर्म के साथ विद्यार्थियों के प्री बोर्ड सहित अन्य परीक्षाओं का रिजल्ट भी देखा जा रहा है। मेरिट के आधार पर चयनित विद्यार्थियों को जल्द ही प्रोविजनल एडमिशन पूरी करने की सलाह दी जा रही है। शैक्षणिक सत्र 2021-22 से बोर्ड ने ग्यारहवीं और बारहवीं में स्ट्रीम साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स सिस्टम को खत्म कर दिया है। इसके बदले में विद्यार्थियों को सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन दिया जा रहा है। स्कूलों में विभिन्न विषयों के पाँच से छः ग्रुप तैयार किया गया है। विद्यार्थियों को सीबीएसई के नियम के तहत मुख्य पांच विषय के अलावा छठे विषय के चयन का विकल्प दिया जा रहा है। एडमिशन के लिए पैंसठ फीसदी अंक का मापदंड है निर्धारित। प्रोविजनल एडमिशन में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन विद्यार्थियों की आखिरी परीक्षा के रिजल्ट के आधार पर दिया जा रहा है। इसके लिए किसी भी संकाय में कम से कम पैंसठ फीसदी अंक जरूरी है। दसवीं के मॉक टेस्ट में पचासी से नब्बे फीसदी अंक हासिल करने वाले विद्यार्थियों को उनकी रुचि के विषय दिए जा रहे हैं। वहीं पचहत्तर फीसदी से कम अंक हासिल करने वाले विद्यार्थियों को साइंस की जगह कॉमर्स के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के चयन की सलाह दी जा रही है। वहीं सत्तर या इससे कम अंक की श्रेणी में शामिल विद्यार्थियों को ग्रुप छः का चयन करने की सलाह दी जा रही है। रिजल्ट के बाद होगा फाइनल एडमिशन। रांची के कई सीबीएसई प्लस टू स्कूलों में एडमिशन के लिए ऑनलाइन टेस्ट लिया जा रहा है। वहीं टेस्ट में बेहतर अंक हासिल करने वाले विद्यार्थियों की काउंसलिंग के बाद प्रोविजनल एडमिशन की प्रक्रिया पूरी करने की सलाह दी जा रही है। जो छः ग्रुप आपको स्कूल की तरफ से प्रोवाइड कराए जाएंगे वे हैं ग्रुप वन में इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और economics, group two English, physics, chemistry, maths और biology, group three English, physics, chemistry, maths और physical education, group four English, physics, chemistry, maths और computer science, group five English, accountancy, economics, maths और बिजनेस स्टडी और ग्रुप सिक्स है English, history, political science, geography और इकोनॉमिक्स।